Hello friends, welcome to my channel my unique academy. Friends, मैं आपको इस समय literature पढ़ा रहा हूँ। literature क्या है, उसके कितने फॉर्म हैं, poetry क्या होती है, प्रोज क्या होता है, सोनेट क्या होता है, इपिक क्या होता है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी मैंने एक वीडियो बनाया है, उसमें मैंने literature की डेफिनेशन आपको बताई, literature के फॉर्म्स बताए। तो आज हम लोग पढ़ेंगे poetry के form. Okay, forms of poetry. Poetry के कितने फॉर्म्स होते हैं, ओके। और इसके पहले मैंने आपको poetry की डेफिनेशन बता दी थी पिछले वाले वीडियो में। तो poetry बेसिकली दो प्रकार की होती है। ओके, poetry के कितने फॉर्म्स होते हैं, कितने रूप होते हैं? दो रूप होते हैं। There are two forms of poetry. Okay, पहला है narrative poetry और दूसरा है non narrative poetry. इसको हम लोग देखते हैं। Okay, narrative poetry, non narrative poetry क्या है। अब देखिए यहाँ पर पहला है narrative poetry. ये है हमारा narrative poetry. नैरेटिव मीन्स होता है, नैरेट मीन्स होता है वर्णन करना, व्याख्या करना, किसी की एक्सप्लेन करना। ओके, narrative poetry मीन्स ऐसी poetry जो वर्णन करे किसी चीज़ का। ओके, वर्णन means the form of poetry that tells a story. Okay, किसी स्टोरी का वर्णन करे। poetry का ऐसा फॉर्म जो किसी स्टोरी, किसी कहानी को बताता है, वो कौन सी poetry होती है? Narrative poetry. The form of poetry that tells a story is called narrative poetry. Okay, it can be short और लॉन्ग। ये या तो लंबी हो सकती है या तो शॉर्ट भी हो सकती है, क्योंकि जो कहानी होती है वो छोटी भी होती है, बड़ी भी होती है। तो बस इतना ही आपको लिखना है। Form of poetry that tells a story is called narrative poetry. It can be short और लॉन्ग। ओके, अब जैसे एग्जांपल आप ले लीजिए यहाँ पर, ये देखिए इपिक और बैलेड, ये क्या होते हैं? narrative poetry होते हैं। हम इनके बारे में अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे आ, कि इपिक क्या है, बैलेड क्या है, सोनेट क्या है, सारी चीज़ें हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि इपिक किस प्रकार की poetry है, नैरेटिव है या नॉन नैरेटिव है, बैलेड किस प्रकार की poetry है, ये सब जानिए पहले। ओके, तो अगर आपसे पूछ ले कोई poetry कितने प्रकार की होती है, poetry के कितने रूप होते हैं, तो there are two forms of poetry, narrative poetry, non narrative poetry. तो narrative poetry क्या है? Form of poetry that tells a story is called narrative poetry. It can be short और लॉन्ग। एग्जाम्पल जैसे इपिक और बैलेड। तो ये आपकी है narrative poetry. ओके, बहुत इजी है। अब यहाँ देखिए नॉन narrative poetry, यानी जिसमें किसी चीज़ का वर्णन ना किया जाए, कोई कहानी ना हो। Okay, non narrative, narrative means विस्तृत चर्चा जिसमें किसी चीज़ की ना की जाए, वो कौन सी poetry होती है? Non narrative poetry, मतलब किसी स्टोरी की चर्चा ना की जाए। यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देखिए नॉन narrative poetry, और आप देखिए ये देखिए, पढ़ देता हूँ इसको, समझा देता हूँ आपको। The form of poetry that that does not tell any story, poetry का ऐसा फॉर्म जो कोई स्टोरी ना बताता हो। Okay, the form of poetry that doesn't tell any story, non narrative poetry reveals the poet's feelings, emotions, attitude और स्टेट ऑफ माइंड। तो नॉन narrative poetry में क्या होता है, पोएट जो होता है वो अपनी फीलिंग्स को शेयर करता है, अपने इमोशंस को दिखाता है, एटीट्यूड को दिखाता है, स्टेट ऑफ माइंड। ओके, कोई दुख है उसको, या बहुत खुश है, प्रसन्न है, या बहुत ज़्यादा किसी चीज़ से आकर्षित है, आश्चर्यचकित है, इन सारी चीज़ों का वर्णन करता है नॉन narrative poetry में। ओके, और ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग poetry नहीं होती, शॉर्ट ही होती है मिनिमम। और देखिए यहाँ पर the form of poetry that doesn't tell any story, non poetry non narrative poetry reveals the poet's feelings. Feelings मतलब भावनाएं, इमोशंस, एटीट्यूड और स्टेट ऑफ माइंड। अगर पोइट इन सारी चीज़ों को व्यक्त कर रहा है किसी poetry में तो आप समझ जाइए वो नॉन narrative poetry है। ओके, अब एग्जाम्पल आप बता सकते हैं, जैसे भाई सॉनेट, ऑड, एलिजी, इसमें क्या होता है, कोई अपना दुख व्यक्त कर रहा है, कोई खुशी जाहिर कर रहा है। ओके, सॉनेट वगैरह आप पढ़िए, कहीं लव फीलिंग हो रहा है। ओके, जैसे विलियम शेक्सपियर के लगभग सारे सॉनेट में लव घुसा हुआ है, प्यार की उन्होंने चर्चा की है वहाँ पर। तो क्या होता है कि फीलिंग्स होता है, ओके, वो भावनाएं होती हैं हमारे दिल की, हमारे मन की। तो ये आज मैंने आपको बताया कि Forms of Poetry कितने होते हैं। अब हम आगे के वीडियोस में एक एक करके चर्चा करेंगे कि इपिक क्या होता है, सोनेट क्या होता है, ओड क्या होता है, एलिजी क्या होता है, इसको हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे। तो Forms of Poetry दो होते हैं, narrative poetry, non narrative poetry. Narrative poetry that tells a story, non narrative poetry that doesn't tell any story. Okay, narrative poetry में कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? इपिक, बैलेड, और अगर नॉन narrative poetry में देखें तो सॉनेट, ओड, एलिजी, ये सारी चीज़ें आ जाती हैं। तो मैंने कहा था तीन तीन चार चार मिनट के वीडियो होंगे, बहुत ज़्यादा लॉन्ग वीडियो नहीं बनाऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों में। मैं शेयर करने के लिए कहता हूँ लेकिन जल्दी कोई करता नहीं, तो प्लीज़ शेयर कर दिया कीजिए ताकि हमारे चैनल को भी थोड़ा ग्रो मिल सके। और पहली बार है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए वीडियो को। अगले वीडियो में हम लोग एक नए टॉपिक के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।